नमस्कार दोस्तों, आप लोग का स्वागत है मेरे चैनल में। दोस्तों आज का टॉपिक है नकली और असली गुड़ की पहचान करने के आसान से टिप्स या तरीके। अगर आप वेट लॉस पर हैं तो आपको चीनी को रिप्लेस करके गुड़ का इस्तेमाल करना चाहिए, लेकिन ध्यान रहे कि गुड़ असली हो। हाँ, आजकल बाज़ार में असली के साथ साथ नकली गुड़ भी आने लगे हैं। नकली गुड़ में ही क्या, हर हर एक चीज़ में नकली प्रोडक्ट आने लगे हैं। तो दोस्तों अब बात करते हैं गुड़ की। तो गुड़ जो है सेहत के लिए बहुत ही अच्छा होता है। सर्दियों में गुड़ की चाय पीने से कई बीमारियों का खतरा भी कम होता है। आप अगर वेट लॉस मिशन पर है तो, तो चीनी को छोड़कर गुड़ का इस्तेमाल करना चाहिए। गुड़ से सिर्फ चाय ही नहीं बना सकते हैं, बल्कि कई मीठी डिशेज बनाने में गुड़ का इस्तेमाल किया जाता है। इससे आप हेल्दी रहने के साथ-साथ आपको वज़न बढ़ने का भी खतरा नहीं रहता है। ऐसे में यह फ़ायदे तभी मिलता है जब गुड़ असली होता है। नकली गुड़ खाने से आपको कई हेल्दी इशू हो सकते हैं। आइए अब जानते हैं कि असली गुड़ की पहचान करने के क्या तरीके हैं। तो पहला है स्वाद से करें पहचान। हाँ दोस्तों, सबसे पहले गुड़ को चखकर देखें। अगर गुड़ का स्वाद थोड़ा सा नमकीन या कड़वा लगता है तो समझ जाइए कि गुड़ शुद्ध नहीं है, गुड़ नकली है। असली गुड़ का स्वाद तो हमेशा मीठा ही होता है। दूसरा तरीका है गुड़ का रंग। हाँ दोस्तों, असली गुड़ की रंग पहचान यही है कि रंग में यह डार्क ब्राउन दिखता है। गुड़ को लाइट ब्राउन करने के लिए, इसे साफ करने के लिए कई तरह के केमिकल मिलाए जाते हैं। वहीं इसका वजन बढ़ाने के लिए इसे पॉलिश करने के अलावा अन्य चीज़ों का भी मिलावट भी कर देता है। तो हम अच्छी तरह से गुड़ का रंग देखकर भी पहचान सकते हैं कि गुड़ असली है या नकली। अब बात करते हैं तीसरे टिप्स की, पानी से करें पहचान। हाँ दोस्तों, पानी से किस प्रकार पहचान करेंगे तो नकली गुड़ को मीठा करने के लिए इसमें शुगर क्रिस्टल की मिलावट की जाती है। इसकी पहचान करने के लिए आप गुड़ को पानी में धो लें। अगर यह तैरता रहता है तो यह असली गुड़ है और पानी में नीचे बैठ जाता है तो यह यानी इसमें कई तरह की मिलावट है। तो दोस्तों यह थी थोड़ी सी जानकारी कि हम किस प्रकार नकली गुड़ को पहचान कर सकते हैं। उम्मीद करता हूँ कि आज की वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी प्लीज़ लाइक कर दे अभी तक नहीं की तो, और चैनल परिवार प्लीज़ सब्सक्राइब जरूर कर दे। तो दोस्तों मिलते अगले वीडियो, तब तक के लिए टेक केयर।